हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे पंजाब और आरसीबी के बीच में जो ये मुकाबला खेला जाएगा। फैंटेसी टीम आपको किस तरीके से बनानी है, दोनों टीम के प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स क्या कहते हैं, जब ये दोनों टीम एक दूसरे के अगेंस्ट खेलते हैं तब किसका कैसा रिकॉर्ड है, इस ग्राउंड पे खेलते हैं तब किसका कैसा रिकॉर्ड है, कौन सी टीम की स्ट्रेंथ ज़्यादा है, कौन सी टीम की स्ट्रेंथ वीक है, ये सारी चीज़ें हम देखेंगे इस वीडियो में ताकि आप खुद से अपनी एक बेहतर टीम बना पाओ। तो आओ शुरू करते हैं। ये जो मुकाबला है एचपीसीए स्टेडियम धर्मशाला के ग्राउंड पे खेला जाएगा। रेन चांसेस थोड़े से रहेंगे दस परसेंट, बट वो मैच टाइमिंग पे नहीं है अगर हम बात करें। लेकिन धर्मशाला का वेदर ऐसा है ना कि वहाँ बारिश कभी भी हो ही जाती है, तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना। वैसे तो प्रिडिक्शन नहीं है रेन की, ये ध्यान रखना। ओवरऑल ना इन शॉर्ट अगर मैं आपको धर्मशाला का विकेट का नेचर बताऊं तो ये ओवरऑल न्यूट्रल लेकिन स्लाइट एडवांटेज फॉर बैटर्स रहता है। इनिशियली थोड़ा पेसर्स को मूवमेंट मिलता है क्योंकि यहाँ की लोकेलिटी वैसी है, थोड़ी हवाएं बहती रहती हैं यहाँ पे, ठीक है। उतना ज़्यादा हाई स्कोरिंग वेन्यू नहीं है कि बहुत ज़्यादा रन बनते हैं, ये ध्यान रहे। ये शाम का मुकाबला है, नौ मुकाबले ओवरऑल यहाँ डोमेस्टिकली खेले जा चुके हैं। 179 का फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, 2023 में दो मुकाबले खेले गए थे, 200 फर्स्ट इनिंग का एवरेज स्कोर, एक सौ चौरानवे सेकंड इनिंग का एवरेज स्कोर, स्पिनर को तीन और पेसर्स को 16 विकेट मिले थे। ये रहे वो दो मुकाबले। इस सीज़न एक मुकाबला खेला गया है, ये I think दिन का गेम था, स्पिनर को सात, पेसर्स को ग्यारह। यहाँ पे फर्स्ट इनिंग में 167, सेकंड इनिंग में 139 बना था, स्पिन को सात, पेसर्स को ग्यारह, ठीक है। ओवरऑल ये स्लाइट फेवर देता है बैटर्स को, इनिशियली थोड़ा पेसर्स को मूवमेंट मिलता है, ये ध्यान रखना। स्पिनर्स के लिए कुछ खास यहाँ पर रहता नहीं है, अनटिल एंड अनलेस के पिच पे क्रैक्स ना हो। ये वाला जो डे गेम था थोड़ा ड्राई, ड्राई था विकेट, इस वजह से थोड़े क्रैक्स भी थे। अगर आप देखोगे तो पंजाब किंग्स ने ग्यारह में से चार, आरसीबी ने भी ग्यारह में से चार, दोनों टीम का सफ़र ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है। अगर आप देखोगे तो दो लेफ्ट हैंडर है यहाँ पर, यहाँ पर सब राइट हैंडर है, तो उतना कुछ खास मैचअप भी नहीं है। पंजाब की टीम की बात करते हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वो ध्यान कर लेना और इनके जो मस्ट पिक्स प्लेयर्स हैं वो ध्यान कर लेना। बताते हैं सबके बारे में। पी सिंह का फॉर्म उतना अच्छा, पहले इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर देखो, Jonny Bairstow, Rilee Rossouw, Sam Curran, Harshal Patel, Rabada, Arshdeep Singh. Prabhsimran Singh का फॉर्म कंसिस्टेंट नहीं रहता, बट तीन मैचेस में अच्छी पारियाँ खेली हैं। जॉनी बेयरस्टो ने दो ही मैच में अच्छा किया, बाकी देखोगे तो फ्लॉप रहे हैं। राइले रसो ने भी एक मैच में अच्छा किया, बाकी कुछ खास नहीं किया है। शशांक सिंह अच्छी फॉर्म में, सैम करन ने बैटिंग बॉलिंग से डिसेंट परफॉर्मेंस दिया, Jitesh Sharma out of form, Ashutosh Sharma बीच में बल्लेबाजी आई थी तो अच्छा किया, यहाँ पे ज़्यादा मौके मिले नहीं। हरप्रीत बरार उतना कंसिस्टेंटली विकेट नहीं ले पाए हैं। हर्षल पटेल ने लगातार विकेट निकाले हैं। राहुल चहर भी लास्ट दो मैचेस से अच्छा कर रहे हैं, पाँच विकेट ले चुके हैं। रबाडा का फॉर्म थोड़ा गड़बड़ है, यहाँ विकेटलेस, यहाँ विकेटलेस, यहाँ विकेटलेस, यहाँ एक विकेट, यहाँ एक विकेट। लास्ट पाँच मैच में केवल दो विकेट है। और अर्शदीप, अर्शदीप ने अच्छा किया है, लगातार विकेट्स निकाले हैं। इनकी टीम से जो मस्ट पिक की कैटेगरी में रहेंगे वो है एक तो सैम करन हो गए, ठीक है, हर्षल पटेल, उसके अलावा अर्शदीप सिंह। रबाडा के ऊपर रिस्क ले सकते हो अगर इनकी टीम फर्स्ट गेंदबाजी करे तो, या कोई भी इनिंग में इनके रिकॉर्ड अच्छे हैं, फॉर्म थोड़ा कंसर्न है, ठीक है। चाहो तो जॉनी बेयरस्टो को भी अपनी टीम में कंसिडर कर सकते हो, बट ये तीन मस्ट पिक हैं।
ठीक है, चाहे कोई भी नहीं हो। रबाडा और Arshdeep must pick sorry power play के गेंदबाज। डेथ में अर्शदीप, हर्षल पटेल, रबाडा और सैम करन, ये चारों में से कोई भी दिख सकता है। ज़्यादा चांसेस अर्शदीप और हर्षल पटेल के रहते हैं। इनकी टीम के पास ये छः बॉलिंग ऑप्शन है, जिसमें से ब्रार शेयर करते हैं, बाकी के जो बचे पांच गेंदबाज हैं वो आपको ठीक ठाक ओवर डालते हुए दिखेंगे। ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं, ठीक है, ये इनके player wise stats. Rilee Rossouw की जगह अगर लिविंगस्टन खेलते हैं तो इनका फॉर्म ये देख सकते हो, ठीक है। ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा। हालांकि ये कुछ एक प्लेयर्स का स्टैट्स तो आपको इस टूर्नामेंट से पहले का देखने मिलेगा, लेकिन जो रिसेंट फॉर्म है ये इस टूर्नामेंट से पहले का, जो न्यू प्लेयर्स हैं उनका आप देख सकते हो रिसेंट फॉर्म वगैरह। जो करंट फॉर्म प्लेयर्स के हैं वो ऑलरेडी मैं आपको स्कोर कार्ड के साथ दिखा चुका हूँ। तो ये आपको ओवरऑल स्टैट्स यहाँ पे हर एक प्लेयर्स का देखने मिलेगा, वो देखते हुए चलना। इसके अलावा टेलीग्राम से नहीं जुड़े हो तो जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, फ्री है बिल्कुल, तो फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए भी बोला जाता है। अब देखो आरसीबी की टीम की बात करते हैं, इनके जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है Virat Kohli, Faf du Plessis, Will Jacks, Glenn Maxwell और ग्रीन, ये पांच इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं और ये पांचों मस्ट पिक भी रहेंगे। फॉर्म की बात करें, विराट कोहली गजब की फॉर्म में है, फॉफ डुप्लेसिस का फॉर्म ठीक ठाक सा है क्योंकि बीच बीच में थोड़ा इनकन्सिस्टेंट, मतलब ज़्यादा बड़े स्कोरिंग नहीं आई है। ये भी थोड़ा इनकन्सिस्टेंट हो गए Will Jacks, लेकिन बीच बीच में अच्छी पारी आई है तो लेके जाओ ज़रूर। ग्लेन मैक्सवेल का फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, ग्रीन ने अच्छा किया हुआ है, बीच बीच में बॉलिंग डाली तो विकेट निकाले। दिनेश कार्तिक ने ठीक ठाक किया जब मौके मिले हैं, ठीक है। स्वप्निल सिंह ने कुछ खास नहीं किया। सिराज लास्ट दो मैच में तीन विकेट, उसके बाद यश दयाल, ये दो मैच में विकेटलेस गए, बाकी होल टूर्नामेंट में इन्होंने विकेट निकाला है। विशक को लास्ट मैच में दो विकेट मिले, ठीक है। इनकी टीम से जो ये पांच प्लेयर इंपॉर्टेंट बताए, Virat Kohli, Faf du Plessis, Will Jacks, Maxwell and Green, ये पांचों आप अपनी टीम में रखो इन प्लेयर्स को। सिराज और स्वप्निल और यश दयाल पावर प्ले के गेंदबाज, डेथ में यश दयाल और मोहम्मद सिराज आते हैं, ठीक है। कभी कभी ग्रीन भी दिख जाते हैं वैसे इनकी टीम से ना, यश दयाल, सिराज, उसके बाद कर्ण शर्मा और विजय कुमार विशक, ये चार इंपॉर्टेंट प्लेयर्स हो गए जो बॉलिंग अच्छी खासी डालेंगे। उसके बाद करण शर्मा और यहाँ, हाँ करण शर्मा का तो नाम आ गया ना, ग्रीन और स्वप्निल सिंह, ये मिल के चार ओवर डालते हुए दिखेंगे जो ज़्यादा चांस रखते हैं। Will Jacks और मैक्सवेल थोड़ा कम ओवर गेंदबाजी डालते हैं, अगर सामने लेफ्ट हैंडर रहते हैं तो ही जो है ग्लेन मैक्सवेल को ज़्यादा चांस मिलता है, अदरवाइज नहीं। ये इनके बेंच प्लेयर्स हैं और ये इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिल जाएगा सेम उसी फॉर्मेट में जिस फॉर्मेट में मैंने आपको अभी पंजाब की टीम का स्टैट्स दिखाया। तो देखते हुए चलना, जो येलो कलर से मेंशनड है ना वो अच्छा स्टैट्स रखते हैं, ओके। अभी तक इन दोनों टीमों के बीच में बत्तीस टाइम्स मुकाबले हुए हैं, सत्रह बार पंजाब ने और पंद्रह बार जो है आरसीबी ने जीता है। देखो अगर आप ये चीज़ की ऑब्जर्वेशन कर लेते हो ना कि ये मैच कौन जीत सकता है, तो आप येस और नो में भी Real11 पे येस और नो में आंसर दे के पैसे कमा सकते हो। और बहुत सिंपल है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Real11 का लिंक दिया है, वहाँ पे जाओ, साइन अप करो, Real11 में ओपिनियन पे आ जाओ, यहाँ फैंटेसी भी खेल सकते हो। वैसे सिंपल सा जवाब देना है आपको, क्या पंजाब इस मैच को जीत पाएगी बेंगलुरु के अगेंस्ट? आपको लगता है येस तो येस पे करो, नो तो नो पे करो। अब देखो इसमें ट्विस्ट क्या है, इसमें ऐसा नहीं है कि आप लोग अगर येस कर रहे हो ना तो आपको पंजाब मतलब को जीतना ही पे ही पैसा मिलेगा, नहीं। आप लोग बीच में देखो जब तक मैच चल रहा है सिचुएशन क्या, अगर पंजाब का पलड़ा उस समय भारी है तो आपका वहाँ पे प्रॉफिट दिखाएगा, मतलब जब आप इसे ज्वाइन करोगे ना तो वहाँ पे दिखाएगा कितने प्रॉफिट में। अगर आपको लग रहा है आपका सेटिस्फाइड अमाउंट है, आप प्रॉफिट में हो, तो उस समय आप एग्जिट कर लो, ठीक है। तो आप ना उसके बाद मैच कोई भी जीते उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा आपके विनिंग्स पे। तो आप इस तरीके से इसमें सेफ प्रॉफिट बना के निकल सकते हो। ऐसे ही बहुत सारे क्वेश्चन है, क्या जो टीम पहले टॉस जीतेगी पहले बैटिंग का फैसला लेगी, क्या ये जो टीम फर्स्ट बैटिंग करने वाली है 194 बना पाएगी, 180 प्लस बना पाएगी? येस और नो में आंसर दो, खूब पैसा कमाओ। मैं खुद अपना ओपिनियन करके, ओपिनियन ट्रेडिंग करके अच्छा खासा पैसा कमा लेता हूँ। मैं आपको टेलीग्राम पे भी इसका जो है स्क्रीनशॉट भेजता हूँ, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप जाओ साइन अप करो, वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक है, और ट्रेडिंग करके भी अच्छा खासा पैसा कमा सकते हो। अब लास्ट चार मैच जो इन दोनों टीमों के बीच में खेले गए उसकी अगर हम बात करें तो अभी एक 2024 में ही हुआ था, धवन के 45, जितेश शर्मा के 27, सैम करन के 23 और एक विकेट, रबाडा के दो विकेट, ठीक है। विराट कोहली के यहाँ सतहत्तर, मैक्सवेल के दो, सिराज के दो विकेट। यहाँ पर आओ 2023 में फर्स्ट टू प्लेसेस 84, फिर से विराट कोहली का नाम, फिर से सिराज का नाम। यहाँ पर देखो तो ब्रार के दो विकेट है, वहाँ पे भी I think Brar के दो विकेट थे, तो ये नोटिस करना, ठीक है। जितेश शर्मा के इकतालीस, वहाँ पे भी जितेश शर्मा के सत्ताईस, प्रभ सिमरन सिंह के यहाँ पे छियालीस। यहाँ पर आओ, यहाँ पे फिर से रबाडा के तीन विकेट, यहाँ दो विकेट था, ठीक है। यहाँ पे बेस्टो के छियासठ, लिविंगस्टन के सत्तर, यहाँ पे मैक्सवेल के पैंतीस, विराट कोहली के बीस। यहाँ पर आओ, फिर से सिराज का नाम दिखा यहाँ पे, फिर से विराट कोहली, फिर, फिर से फर्स्ट डुप्लेसिस, यहाँ पर जो है राहुल चहर और अर्शदीप। तो कुछ एक प्लेयर्स जैसे रबाडा, ब्रार और उसके बाद यहाँ पे आ, क्या नाम था, रबाडा, ब्रार हो गए, फर्स्ट डुप्लेसिस, विराट कोहली और मोहम्मद सिराज, ये जो प्लेयर्स है ना कॉमन नेम्स है, तो इन पे थोड़ा नज़र रखना। अब तो हमने लास्ट चार मैच की बात करी, अब हम ओवरऑल और हेड टू हेड रिकॉर्ड और वेन्यू स्टैट्स देखेंगे, मतलब overall head to head and venue stats. तो अभी हम पंजाब की टीम का देखेंगे तो अगेंस्ट आरसीबी यानी ये हेड टू हेड हो गया, ये वेन्यू यानी इस ग्राउंड पे, ठीक है। तो बेस्टो का अगेंस्ट आरसीबी बावन का एवरेज है, प्रभ सिमरन सिंह का छब्बीस का एवरेज है, राइले रसो एक मैच खेले पैंतीस रन किए हैं, लिविंगस्टन का पच्चीस का एवरेज अगेंस्ट आरसीबी, जितेश शर्मा का छब्बीस का एवरेज है, रबाडा आठ मैच में अठारह अगेंस्ट आरसीबी, ब्रार पच्चीस का एवरेज है और छः मैच में आठ विकेट है। वेन्यू की बात करें तो राइले रसो का बयासी का एवरेज है, बावन का एवरेज है लिविंगस्टन का, सैम करन चौंतीस का एवरेज है, तीन मैच में चार विकेट एंड राहुल चहर तीन मैच में चार विकेट। जो रबाडा का इस ग्राउंड पे रिकॉर्ड उतना अच्छा नहीं है क्योंकि इनका फॉर्म थोड़ा कंसर्न है, अदरवाइज रिकॉर्ड तो काफ़ी अच्छा है। ऐसे ही अगर हम आरसीबी की टीम की बात करें तो इनके मोस्ट ऑफ द प्लेयर्स ने इस वेन्यू पे खेले नहीं है। हेड टू हेड यानी अगेंस्ट पंजाब की बात करें तो फफ का सत्तावन, चौंतीस का एवरेज है विराट को विराट कोहली, पट्टीदार पच्चीस, तैंतीस का एवरेज ग्रीन है, तैंतीस का ही एवरेज दिनेश कार्तिक है। मैक्सवेल का रिकॉर्ड थोड़ा ख़राब है, इनका फॉर्म भी ख़राब है रिसेंटली। मोहम्मद सिराज नौ मैच में दस विकेट, रीज़न मैंने आपको अभी पीछे बता ही दिया था। मोहम्मद सिराज, हरप्रीत बरार, कगिसो रबाडा, इनका नाम कॉमन था। तो ये जो प्लेयर्स है ना जिनका head to head venue record अच्छा है, इन पर थोड़ा नज़र रखना। अब ये प्लेयर्स के बारे में देखो, Punjab batsman versus RCB bowlers. Jonny Bairstow को सिराज ने 25 गेंदों में एक बार आउट किया, लेकिन चौवन रन दिया है। करण शर्मा ने नौ गेंदों में तेईस रन, मैक्सवेल की तेरह गेंदों में बत्तीस, हर किसी को रन किया है। बेस्टो के चांसेस है कि रन बना जाए। बाकी रायले रसो ज़्यादा गेंदें किसी की खेली नहीं है। यहाँ पे सैम करन ने भी ज़्यादा गेंदें किसी की खेली नहीं है, ना जितेश शर्मा ने, तो उतना कुछ दिखेगा नहीं। लिविंगस्टन अगर खेलते तो फर्गूसन के सामने इक्कीस गेंदों में दो बार। बाकी यहाँ पे आओ तो विराट कोहली सैम करन के सामने छियालीस गेंदों में दो बार, लेकिन छत्तर रन किए हैं। हरप्रीत बरार की पचपन गेंदों में दो बार बासठ रन की। ये थोड़ा ना लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के अगेंस्ट फंसते हैं। रबाडा ने इनको अड़तालीस गेंदों में चार बार आउट किया है। हर्षल पटेल अड़तीस गेंदों में दो बार आउट कर चुके हैं। Faf du Plessis Sam Curran छत्तीस गेंदों में तीन बार आउट कर चुके हैं। रबाडा उनचास गेंदों में पांच बार आउट कर चुके हैं। हर्षल पटेल सत्रह गेंदों में दो बार। तो रबाडा, हर्षल पटेल और सैम करन कॉमन नाम दिखा। Will Jacks Rabada फिर से पंद्रह गेंदों में दो बार। पटीदार राहुल चहर नौ गेंदों में दो बार। मैक्सवेल रबाडा के सामने तीस गेंदों में दो बार। राहुल चहर का नाम फिर से दिखा, ब्रार का नाम दिखा यहाँ पे सत्रह गेंदों में चार बार मैक्सवेल और विराट कोहली को ब्रार ने परेशान किया है। यहाँ पर आओ दिनेश कार्तिक, अर्शदीप ने सत्ताईस गेंदों में तीन बार, रबाडा तैंतालीस गेंदों में चार बार, राहुल चहर बारह गेंदों में दो बार। मिडल ओवर में राहुल चहर, स्टार्टिंग में रबाडा, हर्षल पटेल, ये लोगों ने परेशान किया आरसीबी के बैटर्स को। तो अगर ध्यान से देखोगे ना तो अगर रबाडा और उसके बाद हर्षल पटेल पावर प्ले में आए, मिडल ओवर में राहुल चहर बांध के रखेंगे, डेथ में दिनेश का मतलब डेथ में यहाँ पे आ, आ, क्या नाम था उनका, सैम करन, वो और अर्शदीप सिंह बांध के रख सकते हैं। तो इस तरीके से इस प्लान से बॉलिंग की जाए तो मोस्ट प्रोबेबली पंजाब के हर एक बॉलर को विकेट भी मिल जाए शायद। तो अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। कीपिंग सेक्शन से जॉनी बेयरस्टो ये एक अच्छे ऑप्शन रहेंगे, सबको अच्छा खेला है, किसी के सामने स्ट्रगल नहीं किया है। दिनेश कार्तिक थोड़ा बल्लेबाजी करने नीचे आते हैं, इसलिए थोड़ा एवरेज पिक। पी सिंह के ऊपर रिस्क ले सकते हो, लास्ट चार मैचेस में से तीन मैच में अच्छा किया हुआ है, लेकिन थोड़े हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं। इवन हिट और मिस टाइप के तो जॉनी बेयरस्टो भी है, बट प्रॉपर हिटर है जॉनी बेयरस्टो, that's why मेरी टीम में है। जितेश शर्मा का रिकॉर्ड अच्छा है, लास्ट मैच में भी सत्ताईस रन किया था अगेंस्ट आरसीबी। विकेट कीपिंग भी करेंगे अपनी टीम से, तो रिस्क ले सकते हो फर्स्ट बल्लेबाजी में, क्योंकि at the end P Singh और जॉनी बेयरस्टो दोनों हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी हैं। अगर थोड़ा सा भी ओवरकास्ट कंडीशन रहा तो थोड़ा स्ट्रगल कर सकते हैं। Faf du Plessis Virat Kohli must pick रहेंगे, क्योंकि दोनों का रिकॉर्ड अच्छा है इस टीम के अगेंस्ट और दोनों के नंबर्स भी काफ़ी अच्छे हैं, फॉर्म भी ठीक ठाक है, स्पेशली विराट कोहली का। कैप्टन वाइस कैप्टन मटीरियल है। शशांक सिंह को लिया हुआ है मैंने, स्पेशली चेजिंग में इनको जरूर लेके जाएंगे। चेजिंग में इन्होंने ज़्यादा अच्छा खेला है in comparison to first inning, ठीक है, और ज़्यादा अच्छा खेला है, that's why मेरी टीम में है। नीचे रजत पाटीदार को ग्रैंड लीग में ट्राई करो, कभी कभार डिमोट हो जाते हैं तो एक रिस्क फैक्टर जुड़ जाता है इनके साथ। रायले रसो एक हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी, स्पिनर को ज़्यादा अच्छे से खेल नहीं पाते, हालांकि यहाँ पे स्पिनर्स के लिए शायद ही कुछ हो, तो आप इनको ट्राई कर सकते हो अगर बैटिंग विकेट रहा तो, बट मैं ज़्यादा इनसे उम्मीद कर नहीं रहा हूँ तो मैंने छोड़ दिया। आशुतोष शर्मा की बल्लेबाजी काफ़ी नीचे, नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं। ऑलराउंडर सेक्शन से सैम करन मस्ट पिक रहेंगे, आपको डेथ में भी आ सकते हैं, कभी कभार डेथ में भी आते हुए दिख सकते हैं। प्लस इनके पास बल्लेबाजी है, बीच में तो ओपन भी करने लगे थे। Will Jacks must pick रहेंगे, थोड़ा हिट और मिस टाइप के खिलाड़ी ये भी है, बॉलिंग का कोई सिक्योरिटी नहीं है, बट बॉलिंग कभी भी डाल सकते हैं, प्लस कभी भी अच्छी खासी लंबी पारी खेल के जा सकते हैं। मस्ट पिक सिकंदर रजा खेलेंगे नहीं, ग्रीन बॉलिंग भी कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट रहेंगे, क्योंकि देखो इनके पास बॉलिंग एडवांटेज के साथ साथ बैटिंग भी, अगर इनकी बैटिंग आती है तो कुछ एक अच्छे हिट्स लगाए पिछले कुछ मैच में।
ग्लेन मैक्सवेल का फॉर्म काफ़ी ख़राब है, इस टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं है, तो आप चाहो तो इनको छोड़ सकते हो, काफ़ी लोग ने इनको छोड़ा हुआ है, बट मैंने इनको लिया हुआ है क्योंकि जब इनके बल्ले से वो पारी आती है ना तो आपके ओपोनेंट से एक तरफा बढ़त मिल जाती है। That's why मेरी टीम में, हालांकि ये मस्ट पिक के कैटेगरी में नहीं है, आप चाहो तो इनको छोड़ के ना इनके जगह पे आप जितेश शर्मा के ऊपर रिस्क ले सकते हो। हाँ सॉरी, इसमें जितेश शर्मा ये पी सिंह के ऊपर रिस्क ले सकते हो, बट चूंकि बॉलिंग बैकअप भी दे देंगे that's why मैंने ले लिया। क्या पता बॉलिंग से पॉइंट दे जाए अगर बैटिंग से नहीं दे पाए तो। नीचे देखो एस सिंह, स्वप्निल सिंह उतने अच्छे ऑप्शन नहीं रहेंगे। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो जैसे मैंने आपको अभी दिखाया था प्लेयर बैटल में, हर्षल पटेल, अर्शदीप सिंह और रबाडा, तीनों का रिकॉर्ड शानदार। हालांकि रबाडा जब जब इस टीम के अगेंस्ट खेले विकेट निकाला हुआ है, आठ मैच में अट्ठारह विकेट। लेकिन दिक्कत पता है क्या है? दिक्कत ये कि इनका रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, लास्ट पाँच मैच में केवल दो विकेट है, तो दिक्कत हो जाएगा। और पहले ये डेथ में भी आते थे, अब ये डेथ में भी नहीं आ रहे हैं, ठीक है। तो ये एक है इनके लिए कंसर्न वाली बात, बट फिर भी मैंने टीम में लिया है रिस्क के तौर पे। अगर आपको रिस्क नहीं लेना है तो इनकी जगह पे मोहम्मद सिराज को ले जाओ, अगर इनकी टीम फर्स्ट इनिंग में गेंदबाजी करे तो। रीज़न आपको बता दूं, मोहम्मद सिराज का भी रिकॉर्ड इस टीम के अगेंस्ट अच्छा अच्छा है, I think छः मैच में आठ विकेट है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि अपनी टीम के लिए डेथ में आते हैं और अपनी टीम के प्रॉपर गेंदबाज है जो चार ओवर पूरे डालते हैं, तो कंसीडरेबल रहेंगे। मैंने नहीं लिया। राहुल चहर के ऊपर रिस्क ले लो, थोड़ा सा आपको पता है कि इनका फॉर्म अभी लास्ट के कुछ मैचेस से अच्छा दिख रहा है और इस टीम के अगेंस्ट स्पेशली जो लोअर ऑर्डर के बैटर है जैसे दिनेश कार्तिक हो गए, उनके सामने थोड़ा अच्छा गेंदबाजी किया हुआ है। फिलहाल के लिए मैंने इनको नहीं लिया, रबाडा को लिया। यश दयाल फर्स्ट इनिंग की गेंदबाजी में डेथ में आ सकते हैं, लेके जा सकते हो। लास्ट मैच में भी चौथे ओवर में दो विकेट ले गए थे, ठीक है, सत्रह ओवर। तो यश दयाल, राहुल चहर और मोहम्मद सिराज को अकॉर्डिंग टू सिचुएशन ट्राई कर सकते हो। विजय कुमार विशक एक एवरेज ऑप्शन रहेंगे। हरप्रीत बरार की बात करें तो हरप्रीत बरार ने जैसे मैक्सवेल हो गए, विराट कोहली हो गए, इन लोगों को परेशान किया है, तो अगर आपको लेना है आप लेके जा सकते हो, लेकिन ओवर कभी भी कट सकता है। जैसे यहाँ पे स्पिनर्स के लिए अगर कुछ नहीं हुआ ना, तो जैसे लास्ट ओवर में केवल एक ओवर मिला था, हो सकता है फिर से एक ओवर मिल जाए, लेकिन अभी इनका मैचअप सही है तो हो सकता है दो ओवर मिल जाए, तो you can consider risk लेके। करण शर्मा अगर इनकी टीम सेकंड इनिंग में गेंदबाजी करे तो जरूर ट्राई कर सकते हो। कभी कभी अगर इनकी टीम अच्छा स्कोर कर देती है, विशाल जैसा स्कोर, तो यहाँ पर ना फिर ये गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं सेकंड इनिंग में। नीचे और कोई इतना अच्छा ऑप्शन है नहीं जो कि खेल रहा हो। अब हम चलते हैं टीम प्रीव्यू की तरफ। के लिए जो टीम हो रहा है वो कुछ इस प्रकार से, कैप्टनसी मैंने Virat Kohli, vice captaincy Sam Curran को दिया है। देखो Will Jacks and Cameron Green, sorry ये हाँ कैमरॉन ग्रीन ही है, ये दोनों अदर गुड ऑप्शन है फॉर कैप्टन वाइस कैप्टन। थोड़ा रिस्क लेना चाहो तो फॉफ डुप्लेसिस भी अदर गुड ऑप्शन है, क्योंकि देखो ये तीनों के पास बॉलिंग एडवांटेज भी रहेगा, इनका रिकॉर्ड अच्छा है, फॉर्म अच्छा है, डेट्स मैंने कैप्टन कर दिया। आप चाहो तो इन तीन इन दोनों में से भी ना अपना कैप्टन वाइस कैप्टन चुन सकते हो। ये मैं आफ्टर टॉस देखूंगा, मैं चेंज कर सकता हूँ। और जैसा मैंने आपको बताया, यहाँ पे आप करण शर्मा की जगह पे सॉरी करण शर्मा को, मोहम्मद सिराज को या फिर आप यश दयाल को कब लेके जा सकते हो, किस तरीके से चेंजेस करना है, किस सिचुएशन में कौन सा खिलाड़ी अच्छा पिक रहेगा, सब वीडियो में समझाया है। बस आपको आफ्टर टॉस की अपडेट का पता होना चाहिए जो हम टेलीग्राम पे देते हैं फ्री में। तो टेलीग्राम से जुड़ जाओ, वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा। वहाँ पे जब आप जुड़ जाओगे ना, आपने वहाँ पे आफ्टर टॉस की अपडेट ले ली, वीडियो में जो पॉइंट समझाए गए हर एक प्लेयर के बारे में वो समझ लिया, तो आपको एक बेहतरीन टीम बनाने से स्मॉल लीग की कोई नहीं रोक सकता है। और ये स्मॉल लीग की टीम है अप टू पच्चीस मेंबर, इसे आप उनसठ में तीन करोड़ जीतने के लिए मत लगा लेना।
उसके लिए आपको कुछ एक रिस्क लेना पड़ेगा। जैसे मैंने एक डेमो टीम आपको दिखाई है, डेमो टीम मतलब डेमो टीम है, ये रैंक वन नहीं लेके आएगी, ये रैंक वन लेके आती तो मैं खुद लगा लेता ना। देखो ग्रैंड लीग में लक बहुत इंपॉर्टेंट रहता है, अगर आपका लक अच्छा तो ही आप अच्छा कर पाओगे, अदरवाइज स्किल्स इसमें बहुत कम लगती है। तो स्किल्स पे आप कैसे वर्क कर सकते हो, ये जो कुछ एक ट्रंप पिक्स है, Prabhsimran Singh, Rajat Patidar, Rilee Rossouw, Kagiso Rabada, Yash Dayal, सबका सिचुएशन समझाया कौन किस सिचुएशन में अच्छा रहेगा वीडियो में, अकॉर्डिंगली इनको रोटेट करो। प्लस ये जो चार ऑप्शंस बताए कैप्टन वाइस कैप्टन के, इसमें मैक्सवेल, बेस्टो और फॉफ डुप्लेसिस, इनको जो है ना आप अपनी टीम में as captain vice captain rotate करो। एक प्रॉपर डायरेक्शन में मैच को रीड करते हुए टीम बनाओ और उस डायरेक्शन में जिसको भी जिता रहे हो उसके प्लेयर्स ज़्यादा लो। फिर अकॉर्डिंगली अगर आपका वो मैच रीड जिस भी डायरेक्शन में आपने किया उसी डायरेक्शन में मैच हो गया, यानी आपका लक अच्छा है, तो आप ग्रैंड लीग में भी अच्छी रैंक लेके आ सकते हो। ठीक है, तो कोशिश करो ग्रैंड लीग में कॉम्बिनेशंस बनाने की और थोड़ा लक पे डिपेंडेंसी तो रखनी पड़ेगी अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो। बाकी ये स्मॉल लीग की टीम है, इसमें कुछ भी चेंज होगा हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे इन्फॉर्म करेंगे बिल्कुल फ्री में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाओ जुड़ जाओ, इंपॉर्टेंट है इसलिए बोला जाता है और बिल्कुल फ्री भी है। होप करता हूँ मैंने आपको इस वीडियो से काफ़ी कुछ सिखाया होगा, यदि सिखाया है तो एक लाइक जरूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।